दोस्तो आईपेल 2022 में चेने सुपर किंस का सफर काफी खराब रहा था इस सिजन के बास से ही CSK और रविंद्र जड़ेजा के बीच कुछ भी ठीक नहीं लग रहा है आईपेल 2022 के बास से दोनों के बीच आपसी रिष्टों में कलवाट सामने आई थी कि आईपेल 2023 से पहले CSK जड़ेजा को रिलीज कर सकती अभी स्मूद्धे पर MS2 नी ने अपना फैसला सुना दिया है तो वीडियो को स्टार्ट करने थे पहले अभी तक आपने मार चैनल को सब्क्राइब ने गया तो कर दिजे या पर आपको स्पोर्ट सी जुड़ी वडियोस मिलती रही थी है दरसल रविंद्र जड़ेजा को IPL 2022 से पहले चैनल सुपर किंग्स का कप्तान बनाया गया था लेकिन बीच IPL उन से कप्तानी चीनकर MS2 नी को सोपी गई थी जड़ेजा ने आठ मुकावलों में टीम की कप्तानी की थी जिसमें से सिर्फ दो मैच में जीत मिली बाकी की छे मैच में हार का सामना किया इसके बाद रविंद्र जड़ेजा ने अपने अधिकारी इंस्टाग्राम अकाउंट से टीम के 2021-2022 सीजन से सम्मंदित सभी पोस्ट भी हटा दिये थे इसके बाद अटकले लगाए जा रहे थी कि रविंद्र जड़ेजा को सीएसके की टीम से हटाया जाएगा अब इस पर MS2 नी का बहुत बड़ा बयान आया है दरासल MS2 ने हाली में रविंद्र जड़ेजा की जमकर तारिक किये टाइमस ऑफ इंडिया की खबर के मताबिक CSK के अप्तान दोनी ने मैनेजमेंट को साफ कर दिया है कि जड़ेजा को रिलीज नहीं किया जा सकता है वो टीम के सबसे आम खिलाड़ी और धोनी को लगता है क कोई भी खिलाड़ी जड़ेजा की जगा नहीं ले सकते तो दोस्तो अब देखना होगा कि रविंद्र जड़ेजा CSK के टीम से रिलीज होते या उनके टीम में बरकरार रहे से तो दोस्तो आज की टीम बस इतना है ऐसी स्पोर्ट से जूड़े वीडियोस के लिए शेयर सब